सच भारत का इरादा, इरादा कर लिया हमी मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी है भोपाल भोपाल शहर प्राकृतिक सुन्दर्ता और सांस्कृतिक विरासत का अनोखा संगम है जीलों की नगरी भोपाल की जनसंख्या तकरीबन 24 लाख की है स्वच्छ सर्वेक्षंड 2017 में भोपाल ने साफ सफाई के मामले में देश में दूसरा स्थान हासिल करने का गौर उफप्राप्त किया क्या हम ताय करें कि 2019 जब माहत्मा गांदी के इस अवाहन को भोपाल ने अपना स्वच्छता मंत्र बना दिया नगर निगम ने समूची राजधानी को हमारा प्रण भोपाल नंबर वन का संकल्प दिलाया इस संकल्प के परिणाम स्वरूब स्वच्छ सर्वेक्षंड 2018 में भी भोपाल बन गया देश का दूसरा सबसे स्वच्छ शहर भोपाल के हर दर्वाजे पर अब स्वच्छता दस्तक देने लगी घर घर दस्तक जैसे अनोखे अभियान से देश में पहली बार हैंड पुल्ड रिक्षा दोड़ने लगे भोपाल को साफ सुथरा बनाने के लिए शहर के हर इलाके को साफ सुथरा रखने के लिए दिन रात सफाई अभियान चलता रहता है भोपाल के सभी कमर्शल इलाकों की दिन में दो बार जम के सफाई होती है एक नए प्रयोग के तौर पर भोपाल के 10 कमर्शल एरियाज में 172 ट्विन स्मार्ट बिन लगाए गए है अगर गार्बिज ओवर्फलो होता है या बहुत ज्यादा कूड़ा गिर रहा हो तो उसका पता कमांड सेंटर को चल जाता है और इस पर तुरंत आक्शन लिया जाता है GPS सिस्टम के जरिये 470 सफाई वाहनों की ट्रैकिंग भी यहीं से होती है नई सफाई टेकनोलोजी के साथ साथ डोर टो डोर गार्बिज कलेक्शन और जन जागरती ने भोपाल को दिया एक नया रूप एक नया रुख ये नया रुख था भोपाल में 100% गार्बिज सेग्रिगेशन का दस्तक देते ही हर घर से ब्लू और ग्रीन डिब्बों में सूखा और गीला कूड़ा अलग-अलग ही मिलने लगा इस कूड़े को कलेक्शन सेंटर से वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट मिला कर प्रोसेस किया जाने लगा भोपाल में लैंडफिल साइट पर ही बायो मिथनेशन प्लांट बनाया गया जिसमें बायो गैस के साथ-साथ खाद भी बनने लगी भोपाल की ऐसी स्वच्छता गाथा सुनाते रहता है कबार से जुगार वाला ये रेडियो शहर के बीचो बीच आया जुगारी रेडियो घर घर से एकठे किये गए कच्रे को प्रोसेस करके बनाया गया है और भोपाल ने स्वच्छता का सबसे बड़ा संदेश दिया तकरीबन 40,132 टॉलेट्स बनवा कर पुरुष, महिलाओं और दिव्यांगों के लिए तो अलग-अलग सार्वजनिक टॉलेट्स बनाये गए हैं लेकिन देश में पहली बार थर्ड जेंडर के लिए विशेश किंणर शौचाले भोपाल में बनाये गए भोपाल के प्रमुख बाजारों में महिलाओं के लिए शी लाउंज बनाये गए हैं शी लाउंज जैसे नए प्रयोग के बाद भोपाल पालिका ने हर वर्ग को सवच्छता अभियान से जोडने के लिए स्वच्छ कार्ड स्कीम भी जारी की स्वच्छ कार्ड धारकों को इससे पांच से बीस पीसदी तर खरीदारी में डिसकाउंट का लाब मिल रहा है एक और अनूठा प्रयोग भोपाल में किया गया इस विशेश अभियान का नाम था स्वच्छता की पाठशाला बच्चों के साथ साथ सभी भोपाल वासियों की सहभागिता बढ़ाने के लिए नगर निगम ने अनोखे जागरुकता कारिक्रम चलाए शेहर के रहवासी संग, एंजियो और सैने निवरित जवानों को भी स्वच्छता अभियान में जोड़ा गया भोपाल को साथ सुथरा रखने के अभियान में अब स्वच्छता अब भी एहम भूमी का निभा रही है इस अब के जरिये लोग अपनी शिकायत ऑनलाइन दर्ज करवाने लगे हैं अब तक 46,000 भोपाल वासी इस अब को डाउनलोड कर चुके हैं इन सभी अभियानों का परिणाम ये आया कि लोग भोपाल को अपने तरीके से साफ सुथरा रखने लगे हमारा प्रण भोपाल नमबर वन के संकल्प से आगे बढ़ रहे भोपाल को हमारी धेर सारी शुब काम नाए